And welcome back to another video lecture. In this video lecture we will discuss about the WBCs. तो कल हमने देखा था कि इंट्रोडक्शन देखा था ब्लड के बारे में और देखा था आरबीसीज के बारे में, मतलब erythrocytes that is the red blood cells. आज हम देखेंगे डब्ल्यूबीसीज के बारे में। तो डब्ल्यूबीसीज क्या है, क्या उसके क्लासिफिकेशन है और क्या उसके डायमीटर है, क्या उसके रेंज है, क्या उसकी काउंट्स है, वो भी आज हम इस टॉपिक में डिस्कस करेंगे। तो आज हम देखेंगे डब्ल्यूबीसीज। तो डब्ल्यूबीसीज को सबसे पहले नाम दिया जाता है white blood cells. W stands for white, B stand for blood and C stand for cells. तो इस तरह से डब्ल्यूबीसीज को हम क्लासिफ डब्ल्यूबीसीज को हम बुला सकते हैं white blood cells. और इसे एक भी बहुत ही मशहूर नाम है, जैसे कि हमने आरबीसीज को दिया था इरिथ्रोसाइट्स, वैसे ही इसका भी एक मशहूर नाम है जिसे हम बुलाते हैं ल्यूकोसाइट्स। ल्यूकोसाइट्स। तो ये डब्ल्यूबीसीज उसे white blood cell भी बुलाते हैं या फिर ल्यूकोसाइट्स भी बुलाते हैं। तो डब्ल्यूबीसीज काम क्या करते हैं, कैसे वर्क्स करते हैं हमारी बॉडी में, आरबीसीज कैसे वर्क्स करते हैं, आरबीसीज ट्रांसपोर्ट करते हैं। क्या ट्रांसपोर्ट करते हैं? होमोग्लोबिन एक आयन कॉम्प्लेक्स रहता है जो कि ट्रांसफर करता है oxygen and carbon dioxide throughout the body. तो ये और डब्ल्यूबीसीज क्या करते हैं, तो उसके भी फंक्शन आज हम देखेंगे। तो सबसे पहले चालू करते हैं। तो डब्ल्यूबीसीज क्या है? ल्यूकोसाइट्स, white blood cells. तो ये है कलरलेस। कैसे ये कलरलेस? कलरलेस। आरबीसीज कैसी थी? कलर्ड। किस कलर में थी? रेड। क्यों रेड थी? क्योंकि वो ब्लड को अपना जो रेड कलर है वो प्रोवाइड करती है ताकि ब्लड को रेड कलर मिल सके। यह है कलरलेस। आरबीसीज कैसे थी? Non nucleated. ये कैसी है? न्यूक्लिएटेड। सो इसका लाइफ स्पैन कितना रहेगा? कम रहेगा। कम रहेगा ये ज्यादा रहेगा? कम रहेगा। तो क्या है? Colourless, coloured, non nucleated, sorry nucleated. Then उसके बाद क्या है? मोटाइल सेल। क्या है ये? मोटाइल सेल है। मोटाइल किसे बुलाते हैं? जो कि इधर से उधर मूव करती है, मोटाइल सेल है। जैसे कि आपको आगे चलकर हम पढ़ाएंगे एक्सक्री-, ह्यूमन एक्सक्रीशन में कि उसमें नेफ्रॉन रहता है, नेफ्रॉन किडनी में रहता है और उसमें एक मूवमेंट ऑकर्स होती है जिसमें कि डब्ल्यूबीसीज जो है ये, आ, नेफ्रॉन से आपका कुछ समवॉट इस टाइप का नेफ्रॉन रहता है। तो यहाँ से आपकी जो डब्ल्यूबीसीज रहती है वो यहाँ से स्क्वीज आउट होती है, यहाँ से यहाँ पर स्पोर रहते हैं, यहाँ से वो स्क्वीज आउट होती है। तो इस मूवमेंट को कहा जाता है डायपेडिसिस। डायपेडिसिस। तो डायपेडिसिस इस प्रोसेस के थ्रू जो है डब्ल्यूबीसीज वो नेफ्रॉन से क्या करती है, एग्जिस्ट होती है या फिर बाहर रिमूव हो जाती है। तो उस प्रोसेस को डायपेडिसिस बुलाया जाता है।
अब देखेंगे wbc का डायमीटर। डायमीटर है wbc का 8 टू 15 माइक्रोन, 8 टू 15 माइक्रोन डायमीटर। कल हमने देखा था आरबीसीज का डायमीटर, आज हम देखेंगे 8 टू 15 माइक्रोन wbc का डायमीटर। तो आरबीसीज का डायमीटर कितना देखा था हमने? 7.2, और थिकनेस कितनी देखी थी? 2.2 माइक्रोन। आज हम देखेंगे wbc, wbc का डायमीटर कितना है? 8 टू 15 माइक्रोन, 8 से वैरी होता है 15 तक। तो इस तरह से ये wbc का क्या है, आ, लाइव, सॉरी डायमीटर है। इसकी थिकनेस क्या है, मेजर नहीं की जा सकती क्योंकि इसकी थिकनेस ये सेल ही बहुत क्वांटि-, कम क्वांटिटी में रहते हैं और इसकी वजह से क्या रहता है, वो सेल ज़्यादा पतले होते हैं। और आरबीसीज, उस पे हीमोग्लोबिन होने के वजह से क्या रहती है, एक सर्कुलर सेल रहती है। ये एक सर्कुलर बाइकॉन के वो हमने कल देखा था। तो आज डायमीटर 8 टू 15 माइक्रोन, तो ये है। They are amoeboidic and phagocytic in nature. They are, they are amoeboidic, amoeboidic and phagocytic in nature, phagocytic in nature. तो कल हमने देखा था, अ, विस्कस इन नेचर, आरबीसीज कैसे रहे, अ, ब्लड कैसा रहता है, विस्कस इन नेचर। तो आरबीसीज के फंक्शन देखे थे, transport the oxygen, uh, carries the carbon dioxide. तो भी ये भी इसके क्या है, wbc के फंक्शन है। तो wbc के फंक्शन क्या है, they are the अमीबो-, अमीबॉइडिक। अमीबॉइडिक मीन्स इसका जो शेप रहता है वो समवॉट अमीबा साइज, अमीबा जैसा रहता है, तो उसका शेप जो रहता है वो डिफरेंट रहता है। और हमने पर्टिकुलरली आरबीसीज का देखा था, उसका सर्कुलर रहता है। सर्कुलर रहने के बाद यहाँ पर बाय कॉन्केव रहता है। बाय कॉन्केव मतलब इनर साइड पे झुका हुआ, जैसे हमने, अ, कल हमारे पाम का इस्तेमाल किया था। तो ये जो सरफेस है ये बाय कॉन्केव है और ये जो है वो बाय कॉन्वेक्स है। तो इस तरह से ये अमीबॉइडिक इन नेचर रहती है। Then phagocytic, तो फैगोसाइटिक क्या है, phagocytic they kills the other micro organism, they kills, they kills other micro organism. तो अदर माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो रहते हैं बॉडी में प्रेजेंट, या फिर जो भी हमारी इम्यूनिटी रहती है, वो इम्यूनिटी किसके भरोसे पर रहती है, हमारे wbc के, क्योंकि वो फैगोसाइटोसिस का काम हमारे बॉडी में करते हैं। They kills the other micro organism present in your body. तो ये था उसका फंक्शन। Then इसके, अ, काउंट देखेंगे, काउंट है इसका Amount, sorry account, account है उसका 4000 से लेकर 11000 एम एम क्यूब ऑफ ब्लड। इसमें क्या कर सकते हैं, ये वेरी हो सकते हैं। तो मेल और फीमेल में, अ, दोनों का कंबाइन करके ही ये अकाउंट बनाया गया है कि account of WBC is 4000 to 11000 M M cube of blood. Blood के 4000 से लेकर 11000 के बीच में इसकी क्वांटिटी रह सकती है। तो, अ, कल हमने आरबीसीज का देखा था, आरबीसीज का देखा था, तो आरबीसीज का ब्लड काउंट कितना था, 4.5 टू 5.5 मिलियन पर क्यूबिक एमएम, मिलियन पर क्यूबिक एमएम। तो ये था। और आज, आज है हमारा, अ, 4000 टू 11000 एमएम क्यूब ऑफ ब्लड, एमएम क्यूब, यहाँ पर मिलियन, मिलियन पर क्यूबिक एमएम ऑफ ब्लड। तो ये काउंट था आरबीसीज का। तो हमने कल ही बताया था कि आरबीसीज काउंट होते हैं मिलियंस में, डब्ल्यूबीसीज काउंट्स होते हैं थाउजेंड्स में, और जो प्लेटलेट्स रहते हैं वो काउंट्स होते हैं हमारे लैक्स में। तो ये थी somewhat, uh, basic info about the, uh, WBCs। तो अब हम देखेंगे WBCs का क्लासिफिकेशन। तो ये क्विक रिवीजन कर लेते हैं। WBCs is also called as white blood cell or leukocytes. WBCs are colorless, nucleated and motile cell. Due to nucleated, nucleus present होने के वजह से इसका लाइफ स्पैन क्या रहता है, वो कम लाइफ स्पैन रहता है, मे बी वेरी करता है। और डायमीटर है इसकी 8 से लेकर 15 माइक्रोन के बीच में। They are amoeboidic and phagocytic in nature. Amoeboidic means amoeba, uh, amoeba जैसा उसका समवॉट शेप रहता है, और phagocytic means they kills the other microorganism present in your body. तो अब हम देखेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ WBC। WBC का क्लासिफिकेशन देखेंगे। तो on the basis of their granules present in the cytoplasm the classification of WBC takes place. तो WBC का क्लासिफिकेशन किसके बेसिस पर होता है? अगर ग्रेन्यूल साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है या फिर नहीं है तो उसके बेसिस पे आपके जो WBC है वो क्लासिफाई किए जाते हैं। तो अगर ग्रेन्यूल प्रेजेंट है भाई तो उसे बुलाया जाता है ग्रेन्युलोसाइट्स, तो उसे बुलाया जाता है ग्रेन्युलोसाइट्स। अगर भाई ग्रेन्यूल एब्सेंट है तो उसे बुलाया जाता है अग्रेन्युलोसाइट्स, अग्रेन्युलोसाइट्स। तो अगर ये साइटोप्ला-, सपोज ये सेल है, सेल में ये साइटोप्लाज्म है इधर उधर, और इसमें ये dot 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 आपको दिखाई दे रहे हैं, तो ये है ग्रेन्यूल्स। अगर ग्रेन्यूल्स इस तरह के साइटोप्लाज्म में प्रेजेंट है तो ग्रेन्युलोसाइट्स। अगर ये सेल है और उसमें ये सपोज कुछ, अ, पार्ट्स है और इस तरह से dot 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 present नहीं है तो उसे बुलाया जाता है ग्रेन्युलोसाइट्स। तो ये था diagrammatic representation for you. Then अब हम देखेंगे ग्रेन्युलोसाइट्स और ग्रेन्युलोसाइट्स के क्लासिफिकेशन। तो ग्रेन्युलोसाइट्स क्लासिफाई किए जाते हैं neutrophils, neutrophils, then basophil, then eosinophil. तो ये क्या है? ये classification of granulocytes on the basis of stain. Stain मतलब कलर, कलर के बेसिस पे ये क्लासिफाई किए गए हैं। कौन से granulocytes? On the basis of stain, colour के बेसिस पे क्लासिफाई किए गए। अगर आ, कुछ केमिकल्स रहते हैं वो कुछ टाइप्स ऑफ कलर प्रोड्यूस करते, अगर वो ग्रेन्यूल्स के साथ कंबाइन हो जाते तो वो हम आगे चलकर देखेंगे। Brief discussion about neutrophils, basophils and eosinophils. तो ग्रेन्युलोसाइट्स क्लासिफाई किए जाते हैं न्यूट्रोफिल, बेसोफिल और इओसिनोफिल। अग्रेन्युलोसाइट्स, अग्रेन्युलोसाइट्स क्लासिफाई होते हैं दो टाइप्स में, कौन कौन से? लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स। तो ये है क्लासिफिकेशन ऑफ अग्रेन्युलोसाइट्स। तो अग्रेन्युलोसाइट्स के क्लासिफिकेशन दो है और ग्रेन्युलोसाइट्स के तीन है। तो अब हम डिस्कस करेंगे न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल और इओसिनोफिल के बारे में, फिर डिस्कस करेंगे लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स के बारे में। तो सबसे पहले what is neutrophil? Neutro means आपको पता चल गया होगा, न्यूट्रो मतलब neutral behaviour to stain. Colour के साथ कैसा बिहेवियर प्रोड्यूस करेगा वो? Neutral behaviour to stain. Neutrophil, then देखा था हमने बेसोफिल, then देखा था हमने इओसिनोफिल, इओसिनोफिल्स। तो ये है कुछ क्लासिफिकेशन ऑफ ग्रेन्युलोसाइट्स। तो neutrophils neutral behaviour to stain, neutral behaviour to stain. तो उसकी हिसाब से बेसोफिल्स क्या होगा, इओसिनोफिल्स क्या होगा वो देखेंगे। तो पहले देखते हैं न्यूट्रोफिल्स। तो neutrophils neutral behaviour to stain, then उसके बाद neutrophils having nucleus multilobed, multilobed nucleus इसमें प्रेजेंट रहता है। मल्टीलोब्ड मतलब थ्री से लेकर फाइव लोब में उसका क्या रहता है, न्यूक्लियस डिवाइडेड रहता है, तो इसीलिए इसे मल्टीलोब्ड न्यूक्लियस कहा जाता है। Then देखेंगे इसका फंक्शन, फंक्शन क्या प्रोड्यूस करता है, हमने पहले भी देखा है, phagocyte, sorry patho, pathocytes means pathogen को किल करता है, pathogen, killing pathogens, killing पैथोजेंस। तो फैगोसाइट्स का काम करता है, तो फैगोसाइट्स को किल करना मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म को। तो पैथोजेंस क्या है? एक somewhat types of micro organism है। Then उसका अकाउंट, अकाउंट कितना है इसका? Seventy percent, seventy percent of total WBCs, total WBCs के सेवेंटी परसेंट में क्या है आपका न्यूट्रोफिल्स प्रेजेंट है। Then इसका अकाउंट वेरी करता है, अकाउंट is three से लेकर सेवन थाउजेंड के बीच में इसका क्या रहता है, M M cube of blood में ये प्रेजेंट रहते हैं। Then इसके बाद देखेंगे कि, अ, इसे और भी नाम दिया जाता है और इसका एक और इंपॉर्टेंट फंक्शन है। तो डेड न्यूट्रोफिल्स, जो डेड न्यूट्रोफिल्स रहते, dead neutrophils forms pus, forms pus at site of injury, at the site of injury. Injury जो रही, अगर आपको किसी इंजुरी, अ, माइन्यूट सी इंजुरी बोल रहा हूं मैं, अगर आपको माइन्यूट सी इंजुरी हो गई है तो वहां पर क्या न्यूट्रोफिल्स एक्ट्स होंगे, तो न्यूट्रोफिल्स, डेड न्यूट्रोफिल्स वहां पर क्या करेंगे, पस फॉर्म करेंगे और एक, अ, सेमी सॉलिड लंप फॉर्म करेंगे और इसके वजह से क्या होगा, आपका जो ब्लड है वो ज्यादा क्वांटिटी में बाहर एक्स, अ, सॉरी, बाहर आपका जाएगा नहीं। Then basophils क्या है उसके बारे में देखेंगे। Then उसके बाद देखेंगे न, बेसोफिल के अकाउंट, उसके जो है यहाँ पर न्यूट्रोफिल्स देखा था न्यूट्रल बिहेवियर टू स्ट्रेन, यहाँ पर क्या है basophil means basic behaviour to stain, basic behaviour to stain, basic behaviour to stain. यहाँ पर देखा था मल्टी लोब्ड थ्री से लेकर फाइव न्यूक्लियस इसमें प्रेजेंट रहते हैं। तो ये, अ, अब हम देखेंगे यूसिनो, अ, बेसोफिल्स में, तो बेसोफिल्स रहता है टू से लेकर थ्री लोब्ड। तो यहाँ पर कितने थे मल्टी लोब, थ्री से लेकर फाइव के बीच में था, और यहाँ पर बेसोफिल्स में कितने, टू से लेकर थ्री लोब्ड है। Then उसके बाद किलिंग पैथोजन ये इसका फंक्शन था। तो बेसोफिल का फंक्शन क्या है, release heparin as an anticoagulant. Release क्या करता है, रिलीज हेपेरिन। हेपेरिन एक्स का, हेपेरिन का रोल क्या है, use as a anticoagulant, use as anticoagulant. Anticoagulant मतलब कोएगुलेशन ऑफ ब्लड, ये हमारे बॉडी में होने नहीं देता। Then देखेंगे अकाउंट seventy percent of total WBCs, तो इसका अकाउंट है zero point five percent of total WBCs, zero point five percent of total WBCs.
Then इसके बाद अकाउंट्स 3000 से लेकर 7000 एम एम क्यूब के बीच में था, लेकिन ये आपने देखा होगा यहाँ पर 70% था, यहाँ पर 0.5% है, तो इसकी गिनती ही नहीं आती, इसीलिए ये पॉइंट हम कंसिडर नहीं करेंगे। Then इसका अनदर एक, अ, फंक्शन देखेंगे कि हिस्टाम, अ, इट प्रोड्यूसेस हिस्टामाइन। तो इसका एक और भी इंपॉर्टेंट फंक्शन है, तो it is, it releases, it produces the histamine use as a anti inflammatory agent. Anti inflammatory agent करके बेसोफिल का क्या होता है, यूज होता है। Then जो बेसिक बिहेवियर टू स्ट्रेन था, इसके लिए जो केमिकल यूज हुआ था वो था मिथिलीन ब्लू। मिथिलीन ब्लू नाम का जो केमिकल है वो यहाँ पर यूज हुआ था एज अ बेसिक बिहेवियर करके। Then इओसिनोफिल देखेंगे, इसके कंपैरिजन में आपको पता होगा eosinophil is also known as acidophils. Eosinophils को एक और नाम है, क्या बुलाते हैं उसे, एसिडोफिल्स। एसिडोफिल्स कह के भी उसे बुलाते हैं। Then एसिडोफिल्स से आपको पता चल गया होगा कि बेसोफिल्स था basic behaviour to stain, neutrophils था neutral behaviour to stain, then acidophils है तो एसिडिक बिहेवियर टू स्ट्रेन। इसका न्यूक्लियस था न्यूट्रोफिल्स का मल्टीलोब्ड, 3 से लेकर 5 लोब। बेसोफिल का न्यूक्लियस था, न्यूक्लियस था 2 से लेकर 3 लोब। Then इओसिनोफिल का न्यूक्लियस है बायलोब्ड, दो ही लोब है इसमें प्रेजेंट। समवॉट वो इस, अ, तरह के, अ, डम्बेल रहता है आपका, तो इस तरीके से वो दिखता है, तो ये है बायलोब्ड। Then इंक्रीज, अ, अ, इओसिनोफिल्स का फंक्शन है, इसका फंक्शन था न्यूट्रोफिल्स का killing pathogen and dead neutrophils forms pus at the site of injury. Then basophils का था releases heparin, uses anticoagulant. तो इओसिनोफिल्स का भी एक इंपॉर्टेंट फंक्शन है, it increases during the allergic condition. Allergic condition के टाइम में क्या होता है, इंक्रीज होता है, और so it is acts as a non pathogenic, non phagocytic in nature. Then eosinophil अगर इंक्रीज या फिर बढ़ जाते हैं, अगर rise in, uh, number of eosinophils, तो उस कंडीशन को नाम है इओसिनोफिलिया। इओसिनोफिलिया करके उस कंडीशन को नाम है। तो अब हम देखेंगे, अब हमने देखे ग्रेनुलोसाइट्स, अब हम देखेंगे अग्रेनुलोसाइट्स। तो अग्रेनुलोसाइट्स क्या है? They are the types of WBCs, they are the types of WBCs. तो किसके साथ है? ग्रेन्यूल्स के साथ है या फिर विदाउट ग्रेन्यूल्स है साइटोप्लाज्म में? तो ये है विदाउट ग्रेन्यूल्स, अग्रेनुलोसाइट्स, अग्रेनुलो, That is without granules in cytoplasm, without granules in cytoplasm. तो साइटोप्लाज्म में क्या है रहते हैं, ग्रैन्यूल उसके एब्सेंट रहते हैं। तो उसमें क्लासिफिकेशन देखे थे लिम्फोसाइट्स और मोनोसाइट्स। तो लिम्फोसाइट्स क्या है और मोनोसाइट्स क्या है, लिम्फोसाइट्स एंड मोनोसाइट्स। तो अब हम उसके बारे में पॉइंट्स डिस्कस करेंगे। तो लिम्फोसाइट्स, लिम्फोसाइट्स क्या है? Lymphocytes are the agranulocytes with an cytoplasm is clear and nucleus is large and spherical. Nucleus कैसा है इसका? लार्ज है एंड स्फेरिकल और सर्कुलर है, large and spherical. Then lymphocytes account about 30% of WBCs, 30% of WBCs. तो ये सब में वेरी भी हो सकता है या फिर कम ज्यादा भी हो सकता है। Then lymphocyte produces antibodies and opsonin. Function है उसका एंटीबॉडीज प्रोड्यूस करता है और then opsonin and opsonin. Opsonin एक क्या है कि इम्यूनिटी बढ़ाने में आपके यूज होता है, जो कि टॉक्सिसिटी जो है आपके बॉडी में टॉक्सिसिटी जो रहती है उसे रिड्यूस करने का काम कौन करता है? ऑप्सोनिन रिड्यूस करने का काम आपके बॉडी में करता है। Then अब हम देखेंगे मोनोसाइट्स। मोनोसाइट्स क्या है? These are the type of agranulocytes having a account of 1 to 3% of total WBCs. Total WBCs मतलब अग्रेनुलोसाइट्स के टोटल WBCs के अकाउंट में 1 से लेकर 3% ये इसका अकाउंट है। Then देखेंगे कि डब्ल्यू मोनोसाइट्स के फंक्शन क्या है। तो उसका सबसे पहले न्यूक्लियस देख लेते हैं। न्यूक्लियस इसका था लार्ज एंड स्फेरिकल, तो इसका है kidney shaped nucleus. Kidney shaped आपका जो है वो इसका न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है। समवॉट किडनी इस टाइप्स की रहती है, तो इस टाइप का वो न्यूक्लियस प्रेजेंट रहता है। Then, uh, monocytes, monocytes are the motile phagocytic and increases the immune system. They are motile, phagocytic, phagocytic increases during increases the immunity. और मोनोसाइट्स क्या है? सबसे स्मॉल, सबसे स्मॉल क्या है? wbc. सबसे स्मॉल वाली wbc आपकी मोनोसाइट्स है। ये नीट का पॉइंट है, आप उसे ध्यान में रख लीजिए। Then they act as a scavenger.
स्केवेंजर, स्केवेंजर करके भी ये एक्स होते हैं। क्या एक्स होते हैं? WBC, मोनोसाइट स्केवेंजर, मतलब फाइट करते हैं against the infectious disease agents. Infectious disease के जो एजेंट रहते हैं या फिर माइक्रो ऑर्गेनिज्म रहते हैं उनसे ये फाइट करते हैं, इसलिए एक्स होते हैं स्केवेंजर। तो thank you very much, today's lecture is over. Please subscribe our channel and thank you very much.